IPL 2024 में रोज एक नया खिलाडी अपने गेम के जर्ये अपने नाम को दर्ज करा रहा है IPL की सुनहरी रंगवाली ट्रोफी पर लिखा हुआ है यात्रा, प्रतिभा, अफसरा, प्रप्नुती मतलब है कि जहां नए प्रतिभागियों को अफसर मिलता है, युवाव को नया मौका मिलता है, साथ ही फाइदा भी होता है युवाव को अपने प्रतिभाग दिखाने का नया प्लाटफर्म हासिल होता है इस लीग ने कई ऐसे खिलाड़ी दिये हैं, जिन्होंने अपने देश की ओर से खेलते हुए, विश्विस्तर पर खूब नाम कमाया है बता दे, इस लीग ने देश और विटेश, दोनों जगह उपर युवाव को मौका दिया है इस दोरान एक दूसरे से काफी कुछ सीखते हैं इस लीग के आने से खिलाड़ीों को अपने विपक्षी के मजबूत और कमजोर पक्ष जानने का मौका मिलता है ऐसे में इस लीग उन खिलाड़ीों के रिए सबसे फायदेमंद है जो करियर की शुरुवाद कर रहा है IPL ने पिछले 12 साल में कई युवा क्रिकेटरों को अपनी प्रतिबा साबित करने का मंच दिया है इस बर IPL में यू तो कई खिलाड़ीों ने अपना नाम बनाया है लेकिन जिस खिलाड़ी ने अब तक सबसे ज़ादा प्रभावित किया है वो है असम की एक शांदार खिलाडी रियान पराग जो पिछली कुछ सालों से राजस्थान रॉयल्स की ओर से खेल रहे है इनकी प्रतिबा को हम सबने देखा है लेकिन वो कहते हैं जब तक आप अपने टैलेंट का प्रदर्शन बड़े मंच पर लगातार नहीं करोगे तब तक लोग आपकी योगिता पर अशंका जताएंगे इस सीजन से पहले तक रियान परा के नाम आईपिल के 54 माच में केवल 600 रानी थे लेकिन इस सीजन इनका बला बहुत जोर शोर से बोल रहा है अब तक केवल 5 माच में ही 261 रन ठोक चुके हैं जिन में दो बड़े अर्दुष्रा तक भी शामिल है कल गुजरात के खिलाव भी उन्होंने 76 रन की शानदार पारी खेली वहीं इस से पहले 43, 84, 54 और 4 की पारी अभी खेल चुके अपने शानदार फॉर्म के जर्यें उन्होंने अब तक ना सिर्फ फैंस का दिल जीता है बलकि अब T20 वर्ल कप में जगा बनाने के लिए प्रबल दाविदार बन गए फैंस उन्होंने टीम इंडिया की जर्सी में भी इसी तरह का प्रदर्शन करते देखना चाते उन्होंने अपने बल्ले से जिस तरह से गेंदबाजों का हाल किया है उससे शायद वो अपने T20 वर्ल कप का टिकट भी कटवा ले रियान पराग की तुलनाक सर भारतिये कप्तान रोहित शर्मा और महान बल्लेबास विराट कोली से होती आईपियल 2021 में एक इविंट के दौरान पराग ने अपने प्रशंसकों के साथ सोशल मीडिया पर एक सेशन में हिस्सा लिया था और सवालों के जवाब भी दिये थे तब एक फैन ने पूछा कि उनका सबसे पसंदीदा सेलिब्रिटी ओर्टोग्राफ कौन सा है पराग ने तुरंथ फोटो शेयर की जिसमें विराट कोली के ओटोग्राफ किया हुआ बल्ला नजर आया इस पर विराट ने एक मेसेज भी लिखा था अगर इस आईपिल की बात की जाये तो रियान पूरी तरह से विराट कोली के ओरेंज काप के पीछे पड़े हुए जहां कोली के पांट मुकाबलों में 316 रन है वहीं दूसरी तरफ रियान पराग के इतने ही मुकाबलों में 261 रन है और कुछ माच पहले पराग के सिर्की शोभा भी बढ़ा रही थी अगर पराग के T20 वर्ल कप के जगा बनाने के संभावनाओं को देखा जाए तो वेस्ट इंडीज की धीमी और फ्लाट पिछपर रोहिचर्मा इस खिलाडी को लेकर जा सकते हैं पराग ना सिर्फ T20 क्रिकेट में एक परांगत बलेबाज है बलकि अच्छी खासी बॉलिंग करने बेबी उन्हें महारत हासिल है इसके अलावा उनकी फिल्डिंग स्किल्स भी कमाल की ऐसे में हार्दिक पांधिया रविंद्र जड़ेजा शिवम दूबे अकसर पटेल के साथ रियान पराग भी T20 वर्लकप का हिस्सा बनना चाहेंगे लोग भी कहते हैं इनका एटिट्यूट जहां विराट कोली जैसा है तो बार्टिंग स्किल्स रोहिच शर्मा जैसी है